नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो मैं देखने वाला हूं वो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है इसके टाइटल से। ये वीडियो है catalyst records का और वीडियो का टाइटल है the future of India and Pakistan in the next five years, यानी कि अगले पांच सालों में भारत और पाकिस्तान का फ्यूचर क्या है। इस पर पाकिस्तान की जनता हमें ज्ञान देगी अभी अगले दस बारह मिनट तक। तो देखते हैं जरा कि पाकिस्तान की जनता क्या ज्ञान दे रही है।
अच्छा, मेरा आपसे सवाल ये है कि आने वाले पाँच सालों में आप इंडिया और पाकिस्तान इन दोनों कंट्रीज़ को कहाँ देखते हैं, क्या फ्यूचर है इनका?
सबसे पहले जो चीज़ काउंट होती है ना, वो आपका फ्यूचर होता है कि आपकी एजुकेशन फ्यूचर में कहाँ जा रही है, आपकी इकॉनमी फ्यूचर में कहाँ जा रही है, आपका जो अवाम है वो फ्यूचर में आपको कहाँ नज़र आ रही है। हर चीज़ में हम नीचे हैं, हमारी अवाम पिसी हुई है, महंगाई में पिसी हुई है, उसके बाद एजुकेशन में पिसी हुई है, उसके बाद टेक्नोलॉजी में पिसी हुई है, उसके बाद एजुकेशन में पिसी हुई है, उसके बाद ठीक है हम फ़ौज के लिहाज से दुनिया में नंबर वन पे आ रहे हैं, ठीक है, वो हमारी एक स्ट्रॉन्ग एक
<laughs> क्या फौज के लिहाज से आप दुनिया में नंबर वन आ रहे हैं? मन कर रहा है हंसते हंसते लेट जाऊं मैं यहाँ पे, हंसते हंसते यहाँ पे लेट जाऊं मैं। अच्छा, किस बिना पे आप लोग ये बातें करते हो यार, किस बिना पे? मतलब कोई तो आधार होता होगा, कोई बेस होता होगा इन बातों को कहने का। आपको ये सारी चीजें मिलती कहां से हैं? मतलब आपके दिमाग में ये कैसे आ जाता है कि हम दुनिया में नंबर वन बन रहे हैं? क्या आपने कभी जो आ, संस्थाएं हैं जो रैंकिंग देती हैं दुनिया भर की सेनाओं की, सेनाओं की बात कर रहा हूं मैं, उनको कभी पढ़ा है आपने जाके? उन पे कभी देखा है? उनके रिसर्च के मेथड्स को चेक किया है आपने कि ये कैसे करते हैं, कैसे रैंकिंग करते हैं? <laughs> अच्छा, मैं बता देता हूं, ग्लोबल फायर पावर एक संस्था है, आप उस उसकी वेबसाइट पर जाइए, बहुत सारे पैरामीटर्स हैं जिनको वो लगातार चेक करते रहते हैं, हर देश के लिए करते हैं। वहां पे वन टू टेन में कहां है, वहां पे सारे देशों की रैंकिंग है। तो वन टू टेन में पाकिस्तान जो है वो शायद मुझे लगता है कि दसवें नंबर पे है और भारत चौथे नंबर पे है। उसके ऊपर जो है वो रशिया है, चाइना है और अमेरिका है। <laughs> हम दुनिया की चौथी सबसे बड़ी ताकतवर सेना है। हाँ, आपको मानना है कि हमारा एक जो जवान है, मुसलमान जवान, वो दस दूसरे गैर मुस्लिमों के बराबर होता है, ठीक है भाई, फिर तो इस लिहाज से आप नंबर वन है। और अगर आप नंबर वन होते तो पता नहीं अड़तालीस की जंग में क्या हुआ, सिक्सटी फाइव की जंग में क्या हुआ, इकहत्तर की जंग में क्या हुआ, निन्यानवे की जंग में क्या हुआ, देख लीजिए भाई, तो फुल फ्लेज्ड वॉर थी ना।
मुल्क आधा किसका गया, इतने सारे आतंकवादी हमले हो रहे हैं <laughs> और आपकी फौज जो है वो नंबर वन है। ठीक है भाई, ओके भाई, माफी, गलती हो गई जो सच्चाई बता दी।
पोजीशन है, लेकिन सबसे उसके बाद हमें एजुकेशन भी चाहिए, उसके बाद हमें टेक्नोलॉजी भी चाहिए, साइंस में चाहिए, मेडिकल में चाहिए, उसके हमें अलाउ होना चाहिए कि हम कुछ भी, हमने यहाँ पे यूनाइटेड की कार बनाई है, हमने प्रमोट ही नहीं किया, किसी ने ली नहीं यूनाइटेड की, कुछ लोगों ने ली है, कुछ ने नहीं ली, तो क्या किया हमने प्रमोट? वो अपनी टाटा बना रहे हैं, वो अपनी स्काई बना रहे हैं, वो अपना हर चीज़ बना रहे हैं, वो हमसे पिंक हमारा सॉल्ट लेके वो दुबई में भेज रहे थे, सऊदीया में भेज रहे थे, अब आके हमने उसको रोका, क्या किया? अब हम बेच रहे हैं? नहीं, हमने भी रोक लिया, कहाँ कमाई कर रहे हैं? इंजीनियर्स का ले लें, इंजीनियर्स की बात कर लें तो इंजीनियर्स सऊदी दुबई में इंजीनियर्स बैठे हुए हैं, इंडिया के, सऊदीया में, बांग्लादेश में, सिंगापुर में होके आए हैं, वहाँ बैठे हुए हैं। पाकिस्तानी को वो हमेशा लोअर लेवल पे रखते हैं, असिस्टेंट रखते हैं, इंजीनियर नहीं रखते। वजह ये हमारी हुकूमत बैठी क्या इस चीज़ को कर नहीं सकती कि ऊपर जाके उनकी ख़ारजा पॉलिसी से बात करे कि जी आप लोगों हम
यार ये तो बड़ी गजब बात हो गई। मतलब विदेश खारजा पॉलिसी ये होगी कि भाई आप हम, हमारे इंजीनियर को आप जूनियर लेवल पे क्यों रख रहे हो? अरे भाई जैसी काबिलियत होगी, जैसा आप आपने अभी कहा कि हमारे यहाँ के एजुकेशन सिस्टम ठीक नहीं है, उसको बढ़ाने की जरूरत है, उसके बाद आप कह रहे हो कि आप सीनियर पोजीशन पे रखो। अरे काबिलियत होगी तब तो कंपनी आपको सीनियर पोजीशन पर रखेगी, काबिलियत होगी तो बिल्कुल रखेगी, क्यों नहीं रखेगी बॉस? किस कंपनी को काबिल लोगों की जरूरत नहीं है? अगर आप में काबिलियत नहीं होगी भाई, अगर सुंदर पिचाई में काबिलियत नहीं होती तो आज वो गूगल के सीईओ नहीं होते। आज अगर सत्या नडेला में काबिलियत नहीं होती तो आज वो माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ नहीं होते। आप इस बात को क्यों नहीं समझ रहे हो? पराग अग्रवाल अगर आज Twitter के सीईओ बने हैं तो उनमें काबिलियत होगी तब तो सीईओ बने। और ऐसे कोई नहीं होता कि उठा के सीईओ बना दिया, बहुत मेहनत करनी पड़ती है, उनके आइडियाज सुनने पड़ते हैं, किस तरह आप ग्रो करा रहे हो कंपनी को, ये सारी चीजें कंपनी देखती है, तब आपको एक इंपॉर्टेंट पद पर बिठाती है। जब आप में वो काबिलियत ही नहीं होगी तो आप कैसे ग्रो करोगे? अब एक वो केएफसी में शायद एशिया रीजन में या कहीं पे एक पाकिस्तानी को बनाया है उनको उसका सीईओ, भाई तो ये अच्छी बात है, उनमें काबिलियत थी तो बनाया, उस जगह के लिए वो सबसे फिट बैठे, तो काबिलियत होगी तब ना। ये ये आप लोग पता नहीं कैसे दिमाग में, आप पढ़े लिखे आदमी कह रहे हैं, आप क्या कह रहे हो कि सिंगापुर से आया हूं, आप कैसे ये सोच लेते हो कि भाई अगर काबिलियत नहीं होगी तो आप विदेश मंत्रालय से कहलवा के कि भाई हमारे बंदे को सीनियर पोजीशन पर बिठवा दो। प्राइवेट नौकरियां भैया, वहां पे काबिलियत चलती है, सिफारिश नहीं चलती।
हमारी जो एजुकेशन है, जो इंजीनियरिंग का लेवल है, वो उनकी इंजीनियरिंग के लेवल के बराबर है, तो हमें क्यों नहीं उस लेवल पे लाते? तो ये सब चीज़ें बहुत सी काउंट होती हैं। इन सब चीज़ों को, ये पाँच छः लेवल्स हैं, इनको ऊपर लाना पड़ेगा, फिर हम लोग ऊपर आ सकते हैं। सबसे बड़ी बात है, हमने आईएमएफ के साथ मुआहदे किए हैं, उन मुआहदों में हमने जिन जिन से जो जो लोन लिए थे या जिनके साथ हमने बैठ के बिज़नेस किया हुआ है, जिन ममालिक के साथ हमने उनकी उठा के सारी फाइलें आईएमएफ को दे दी हैं कि जी इन बेसिस पे हमने लिया हुआ है लोन। ये नहीं होता, ये एक लॉ होता है कि हम कभी भी इस चीज़ को ओपन नहीं करते होते। हमने कर दिया हुआ है, सुनने में आया है, देखने में आया है, लेकिन ये चीज़ नहीं होनी चाहिए अगर ये हुई है तो, क्योंकि अब चाइना हमारे साथ उस लेवल पे नहीं चलेगा। हम कॉरिडोर पे जाना चाह रहे थे, उसके साथ नहीं जा पाएंगे। नून लीग ने वर्किंग की, नज़र आई है। पीटीआई ने कुछ की नज़र आई है। पीटीआई ने क्या वर्किंग की है अभी तक? मुझे तो कहीं कुछ नज़र नहीं आता।
अभी आपने कहा है इंजीनियरिंग की हुकूमत को चाहिए कि वो ख़ारजा पॉलिसी अपनी बेहतर करे और कहे कि हमारी भी इंजीनियरिंग में क्या कमी है। और आपको लगता है कि हम अपने एजुकेशन सेक्टर को किसी भी मुल्क से कंपेयर कर सकते हैं?
डेफिनेटली हमारा, अब मैं एक एग्जांपल देता हूँ कि हमारी एक डिग्री है बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजिस्ट जो कि फोर इयर्स की है, इंडिया की भी वही है, सेम है, एजुकेशन भी सेम है, सब्जेक्ट्स भी सेम है, लेकिन हमारी डिग्री को यहाँ पे हमारी पीईसी नहीं मान रही, पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल ही नहीं मान रही बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजिस्ट को। उसके लिए हमें अलहदा से फॉर्म लेना पड़ रहा है, लेकिन बाद में वो अगर हम गवर्नमेंट गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब कर रहा हूँ तो मेरी डिग्री को वो गवर्नमेंट सेक्टर नहीं मानता, वो कहता है पीईसी से स्टैम्प करके लाएँ, उसका नंबर लेके आएँ, उसको कौन मानेगा? अगर पाकिस्तान नहीं मान रहा तो बाहर वाले कहाँ से मानेंगे? तो बहुत सी चीज़ें हैं, हमें उन पर वर्किंग करनी पड़ेगी। तो ये चीज़ें तब क्लियर होती हैं जब आप एजुकेशन को ऊपर लाएंगे, आप बताएंगे दुनिया को कि हमारी एजुकेशन, फिर हमें ऑस्ट्रेलिया नहीं जाना पड़ेगा। मेरे कई जानने वाले जो ऑस्ट्रेलिया के कॉरिडोर का वेट कर रहे थे कि वो ओपन हो तो हम स्टडी के लिए जाएँ, क्यों भाई यहाँ पे किस चीज़ की कमी है? अब मेरे कई दोस्त हैं जो चाइना से एमबीबीएस करके आए हैं, यहाँ पे आके उनसे एग्ज़ाम पास नहीं हो रहा पाकिस्तान की मेडिकल का, वजह क्यों नहीं हो रहा, या वो उनकी डिग्री क्यों नहीं मानी जा रही जो वो वहाँ पे चार साल लगा के आए हैं। तो ये सब चीज़ें हैं, इन सब चीज़ों पे हमें जो है ना फोकस करना पड़ेगा और इन सब चीज़ों को हमें लेके आगे बढ़ना पड़ेगा। सबसे पहले एजुकेशन, फिर साइंस एंड टेक्नोलॉजी, फिर महंगाई। और महंगाई के साथ साथ अगर महंगाई है तो उसको ब्रीफ किया जाए क्यों है। हम पे जो ऑयल का पैकेट हम साल पहले 200 का ले रहे थे, 250 का ले रहे थे, आज हम 500 रुपये का ले रहे हैं। वजह भाई क्या बढ़ गया है? बैठे बैठे हर कोई प्राइस बढ़ाई जा रहा है। यहाँ पे कोई कंट्रोल सिस्टम नहीं। इंडिया में कंट्रोल सिस्टम है, मैं दुबई गया हूँ कंट्रोल सिस्टम है, मैं सिंगापुर गया हूँ कंट्रोल सिस्टम है, यहाँ क्यों नहीं है? कुछ भी नहीं है, कोई चेक करने वाला नहीं है। आज सुबह एग मैं लेके आया हूँ तीन दिन पहले बारह रुपये का, और आज सुबह लिया है पंद्रह रुपये का, तीन रुपये का, तीन दिन में डिफरेंस कम होना था, बढ़ गया। हर कोई अपनी मर्ज़ी से बेच रहा है, चेक एंड बैलेंस नहीं है, ना एजुकेशन में, ना साइंस में, ना टेक्नोलॉजी में, ना कंट्री में, ना ख़ारजा पॉलिसी में, ना एजु ना जॉब्स में, कहीं पे कुछ भी नहीं है। बस सिस्टम है तो उसको सब जानते हैं, लोअर लेवल से अप लेवल पे कब जाना है, कैसे जाना है।
अच्छा, मेरा आपसे आखिरी सवाल यह है कि इन सब बातों को मद्देनज़र रखते हुए क्या अगले पाँच सालों में इन दोनों कंट्रीज़ का कंपैरिजन भी करना पॉसिबल है? क्या जायज़ है इन दोनों कंट्रीज़ का कंपैरिजन करना?
आप कंपैरिजन नहीं कर सकते क्योंकि हमारी पॉलिसी है ही कोई नहीं। जब पॉलिसी होगी तो आप कंपैरिजन कर सकते हैं। दो चीज़ों का तब कंपैरिजन होता है जब वो सेम रेशो में चल रही हों। दो बाइक्स हैं, एक मेट्रो की है, एक होंडा की। आप कंपैरिजन कर सकते हैं कि यार एवरेज में सेम है, टायर भी सेम है, हर चीज़ सेम है। हमारा क्या सेम है किसी के साथ? किसी के साथ कोई सेम नहीं है। हम तो ज़रा सा कुछ हो जाए हम लोन लेने निकल जाते हैं, जी हमें कोई लोन दे दे, वो निकलते हैं लोन लेने के, चले वो लेते भी होंगे, ख़बर में आता है, हम तो यहाँ पे ख़बरों में सुन रहे होते हैं। तो ये सब चीज़ें हम इन चीज़ों पे ज़रा फोकस करेंगे तो हमारा मुस्तकबिल में पाकिस्तान रोशन नज़र आ सकता है, लेकिन अभी नहीं।
मैं कंपेयर करता हूँ दोनों को तो इंडिया हमसे बहुत आगे है। उसकी वजह यह है कि इंडिया में टेक्नोलॉजी, उनकी आईटी सिस्टम, इवन कि उनकी जो फैसिलिटीज़ है जो उनको गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है वो हमसे बहुत आगे है। अगर करंट आपको बताऊं तो दुबई ने 2019-20 में जो बिज़नेस किया ना पेट्रोल के ऊपर, वो तकरीबन 130 बिलियन डॉलर्स हैं जो उन्होंने पेट्रोल के ऊपर बिज़नेस किया है। और इंडिया ने 2019-20 में 133 बिलियंस डॉलर आईटी के ऊपर बिज़नेस किया है। यह है कि हम पाकिस्तान अगर एफ़र्ट करें तो हम भी आने वाले पाँच सालों में उनसे बहुत आगे जा सकते हैं। अब यह है कि ये अपने डिपेंड करता है हमारी एफ़र्ट के ऊपर कि हम एफ़र्ट किस तरह से करते हैं या किस तरह से नहीं।
अभी ये आपने तो बात की आईटी सेक्टर की, एक सेक्टर को लेके हम कोई डिसीजन पे तो नहीं पहुंच सकते। मुझे ये बताएं कि अगर हम उनके डिफरेंट सेक्टर्स की बात करें, मेडिकल सेक्टर को ले लो या फिर उनकी कार इंडस्ट्री को ले लो, स्पेस स्पेस को ले लो, उनकी स्पेस इंडस्ट्री को ले लो, तो आपको क्या लगता है कि क्या बनेगा इन पाँच सालों में?
अभी तो अगर ऑटोमोबाइल पे आप हम बात करते हैं तो इंडिया ऑटोमोबाइल से भी हमें यह है कि हमसे काफ़ी आगे है। उसकी रीज़न ये है कि उनकी जो जितनी भी प्रोडक्शन है वो लोकल है। जैसे टाटा लगा लें, होंडा लगा लें या अदर्स और भी बहुत ब्रांड है जो उनके लोकल उधर उन्होंने अपनी फर्म लगाई हुई है, वहाँ लोकल उनकी ना प्रोडक्शन हो रही है। और ये है कि हम पाकिस्तानी जितनी भी मोबाइल ऑटोज़ हैं मोस्टली जो हाई टेक आती हैं, इनमें ऑडीज़ होगी, मर्सिडीज़ होगी, ये सारी हम इंपोर्ट करवाते हैं। और ये है कि इस पर टैक्स भी बहुत ज़्यादा पड़ता है। एज अ सिविलियन हमें तकरीबन कोई 500 परसेंट टैक्स देना पड़ता है गवर्नमेंट को। तो ऑटोमोबाइल पे तो हम कंपैरिजन नहीं कर सकते। हाँ, इन फ्यूचर अगर कोई चाइनीज़ ब्रांड या कोई लोकल ब्रांड पाकिस्तान के अंदर अपने कोई प्लान लगाते हैं तो इन फ्यूचर ये है कि हो सकता है हमें भी पाकिस्तान भी तरक्की करे इस।
अच्छा, मुझे ये बताएं, अगर हम मेडिकल सेक्टर को देखें, दोनों कंट्रीज़ के मेडिकल सेक्टर की बात करें तो आप कहाँ देखते हैं इन दोनों कंट्रीज़ को?
मेडिकल सेंटर्स में भी जैसे आप लगा लें, पाकिस्तान के अंदर एक बड़ा अच्छा नवाज़ शरीफ के दौर में एक प्रोजेक्ट था P K L I, Pakistan kidney transport liver, जो इन्होंने हॉस्पिटल बनाया। पहले ये था कि हमें लीवर ट्रांसपोर्ट के लिए इंडिया जाना पड़ता था और वो काफ़ी कॉस्टली था। फिर ये कि हमारी पाकिस्तान गवर्नमेंट ने ये अच्छा काम किया और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में भी एक एक बड़े लेवल पे हॉस्पिटल बना जहाँ पे इंटरनेशनल डॉक्टर्स आके काम कर रहे हैं। यह है कि इन फ्यूचर हमारे भी एक अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं जो इन पैरेलल चल रहे हैं कि हम भी इंडिया से आगे जा सकते हैं मेडिकल फील्ड में। अब जी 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 ये डिपेंड करता है हमारे ऊपर, हम किस तरह एफ़र्ट करते हैं, हमारी गवर्नमेंट किस तरह की फैसिलिटीज़ देती है, वो फिर सारा डिपेंड करता है नीयत के ऊपर।
अच्छा, आपने मेडिकल की बात की, अगर हम देखें तो उनकी जो दवाइयाँ हैं पचहत्तर परसेंट जो है वो एक्सपोर्ट होती हैं, उनकी दवाइयों की मैन्युफैक्चरिंग खुद होती है और पूरे वर्ल्ड में जो है वो एक्सपोर्ट की जाती हैं। आप इस बारे में क्या कहेंगे?
अब हमारा बिज़नेस भी थोड़ा इसी तरह का है, हम भी बेसिकली एज आ प्रोवाइडर हैं, हम शिमाज़ू को डील करते हैं पाकिस्तान में और वो सारी की सारी जितनी भी मशीन्स हैं वो फार्मास्यूटिकल्स में यूज़ हो रही हैं। अब यह है कि आप लगा लें हमारी फार्मा के अंदर भी ए, कुछ इंडस्ट्रीज़ हैं जो डब्ल्यू एच ओ अप्रूव्ड हो रही हैं, लाइक रिमिंगटन है, बायर है, उसके बाद डायनाटिस फार्मा है। यह है कि इन फ्यूचर इंशाल्लाह I hope कि पाकिस्तान की फार्मा भी बहुत ऊपर जाएगी, क्योंकि अब ये मूव कर रही है डब्ल्यू एच ओ की तरफ। तो ज़ाहिर सी बात है जब डब्ल्यू एच ओ अप्रूव्ड होंगी कंपनीज तो इनकी भी प्रोडक्शन ज़्यादा होगी और ऑटोमेटिकली इनका ये है कि वो हमारी जो एक्सपोर्ट बढ़ जाएगी।
अच्छा, जिस हिसाब से एक्सपोर्ट्स और इम्पोर्ट्स का
अच्छा, तो एक बात कोई मुझे जवाब दे दे, अब पता नहीं इन, ये भाई साहब अगर मेरा वीडियो देखे तो शायद जवाब मिल जाए मुझे <clears throat> कि अगर ऐसा है तो फिर पाकिस्तान भारत से दवाइयाँ क्यों मंगा रहा है? सारी चीज़ें बंद की हुई हैं लेकिन दवाइयाँ जी दे दो हमें। दवाइयों के अलावा जो रॉ मटेरियल होता है दवाइयों को बनाने का, वो भी हमसे ही आपके पास जाती हैं। अगर आपको भरोसा नहीं है आप चेक कर लीजिए, आपकी ही अखबारों की खबरें हैं, आप पता कर लीजिए कि मैं झूठ बोल रहा हूँ कि मैं सच बोल रहा हूँ। वैसे अगर अभी मुझे मिल जाएगी तो मैं स्क्रीनशॉट लगा भी दूंगा, ऐसी कोई दिक्कत नहीं।
सिस्टम चल रहा है इन दोनों कंट्रीज़ में, आ, आपको क्या लगता है कि अगले पाँच सालों में इन दोनों ये इन दोनों कंट्रीज़ का फ्यूचर क्या है?
फ्यूचर तो ये है कि इंशाल्लाह I hope कि पाकिस्तान भी तरक्की करेगा कि पाँच साल में। अब डिपेंड करता है गवर्नमेंट के ऊपर, उनकी टैक्सेस जो रेशो है वो बहुत कम है और जो हमारे लोकल, हम फॉर एग्जांपल हम ए, कोई लोकल बंदा जो गवर्नमेंट रजिस्टर्ड नहीं है वो अगर कोई भी चीज़ इंपोर्ट करता है तो उस पर टैक्स की जो रेशो है वो बहुत ज़्यादा है। मतलब कि आगे मैं आपको बताया कि ऑटोमोबाइल में अगर कोई गाड़ी या इवन के हम भी कोई मशीन इंपोर्ट करते हैं तो हमें तकरीबन कोई सेवेंटी फाइव सेवेंटी परसेंट उस पर एक्स्ट्रा टैक्स देना पड़ता है। अब हमारी यही अपील होती है गवर्नमेंट से कि ये अगर टैक्स कम हो जाए तो इंशाल्लाह ये है कि हमारी इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे भी काफ़ी ज़्यादा ये होगा कि तरक्की होगी, इसमें भी हमारा बिज़नेस अच्छा होगा।
आने वाले पाँच सालों के अंदर पाकिस्तान इंशाअल्लाह तरक्की करेगा और इंडिया भी साथ साथ तरक्की करेगा, क्योंकि ना जो है ना पाकिस्तान और इंडिया की जो है ना IT जो इंडस्ट्री है ये बहुत ग्रूम ग्रूम कर रही है। और आप देख लें कि पाकिस्तान में जो है फ्रीलांसर्स वो बहुत ज़्यादा मतलब कि काम कर रहे हैं और पाकिस्तान इस साल ने बहुत ज़्यादा मतलब कि ना अपने।
मुझे बड़ी हंसी आती है यार। नहीं, अच्छी बात है अगर पाकिस्तान ग्रो कर रहा है किसी भी फील्ड में, ये बहुत अच्छी बात है और मुझे लगता है कि पाकिस्तान की सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए। अगर कोई फील्ड, अगर आईटी सेक्टर ही है, आईटी सेक्टर अगर अच्छा कर रहा है तो पाकिस्तान की सरकार को चाहिए कि उस पर काम करे।
या इसके अलावा दूसरे जो भी सेक्टर हैं, अगर वो थोड़े बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं या लोग उनमें काम करना चाहते हैं, तो ये पाकिस्तान सरकार को सोचना पड़ेगा, वो विजन दिखाना पड़ेगा। लेकिन इस मामले में अभी पाकिस्तान सरकार का विजन बहुत लैक कर रहा है। और अगर पाकिस्तान ग्रो कर रहा है तो ये बहुत अच्छी बात है, वहां के लोगों के लिए अच्छी बात है। कम से कम लोग लोगों को प्रेरणा मिलेगी कि यार हमें ये काम करना चाहिए और इससे आपके पाकिस्तान का ही भला होगा। रही बात की भाई साहब कह रहे हैं कि IT में हम बहुत अच्छा कर रहे हैं, दोनों देश अच्छा कर रहे हैं, कंपैरिजन नहीं है बॉस, ये बात आप मान के चलिए। अभी इमरान खान ने पिछले महीने ही बयान दिया कि 70 या 80 परसेंट हमारा एक्सपोर्ट IT बढ़ा। <clears throat> बहुत अच्छी बात है, 80 परसेंट बढ़ा, लेकिन 80 परसेंट या जितना भी बढ़ा वो बढ़ के कितने का पहुंचा? दो बिलियन डॉलर। ये आपके इमरान खान ने बोला है, मैं नहीं बोल रहा हूं भैया, ये फैक्ट है, स्क्रीनशॉट लगा दूंगा। और हमारा पता है कितना है? 140 डॉलर, 140 बिलियन डॉलर, गलती से 140 डॉलर निकल गया, 140 बिलियन डॉलर। आप एक गैप देख रहे हैं और इस गैप को भरना इतना आसान नहीं है बॉस, क्योंकि इस, इसके लिए हमने पिछले 30 साल लगाए हैं, 30 इयर्स, और वो भी तब जब हमारी एजुकेशन पॉलिसी आपसे काफी अच्छी है। हमारे यहाँ का एजुकेशन सिस्टम जो है आपके यहाँ से काफी अच्छा है, हमारे यहाँ पढ़ाई का जो माहौल है वो आपसे काफी बेहतर है, हमारे यहाँ आईआईटीज हैं, हमारे यहाँ इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंसेज हैं, आप समझिए हमारे यहाँ एनआईटीज हैं, आप समझिए इन सब पे पिछले 30 सालों में हमने बहुत काम किया है। हमारे यहाँ पढ़ाने वाले वैसे प्रोफेसर्स हैं, लेक्चरर्स हैं, उनकी किताबें तो आपके यहाँ लोग पढ़ते हैं, हमारे यहाँ की किताबों से पढ़ पढ़ के तो आपके यहाँ लोग ज्ञान अर्जित करते हैं।
सर मेरा नाम डॉक्टर उमर है अभी मैं आपकी गुफ्तगू सुन रहा था स्टीफन हॉकिंग के बारे में।
जी डॉक्टर साहब।
तो मैं साइंस और इल्म के मुतालिक बस यही कहना चाहता था कि मुझे मेडिसिन पढ़े हुए तकरीबन पंद्रह साल हो गए हैं और उस वक्त भी हमने जो किताबें पढ़ी वो अस्सी फीसद से ज्यादा भारतीय ऑथर्स की लिखी हुई थी।
अच्छा जी। हम्म हम्म। ठीक।
इसी तरह इंजीनियरिंग में, कंप्यूटर साइंसेज में हमारे यहाँ आज भी यूनिवर्सिटियों में जो किताबें पढ़ाई
हम्म।
बिल्कुल सही कह रहे हैं।
जा रही हैं, जो साइंसी चीजें पढ़ाई जा रही हैं, उनमें बहुत ज्यादा ऐसी हैं जिनका ताल्लुक, जिन ऑथर्स का ताल्लुक भारत से है।
ठीक। हम्म।
और सॉरी,
भारत से है। अच्छा।
इनकरेज करते होंगे सर।
मैं मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप किसी इंटरनेशनल लेवल की भी साइंस रिसर्च की कोई किताब उठाएं तो उसके शुरू में क्रेडिट्स होते हैं जिनमें कोई तीस चालीस मुख्तलिफ प्रोफेसर्स के नाम होते हैं।
हम्म। हम्म।
बदकिस्मती से उनमें इक्का दुक्का किसी मुसलमान का नाम नजर आता है, वरना वहां भी यूरोप, अमेरिका और बहुत अब बड़ी तादाद में इंडियन और चाइनीज साइंटिस्ट का नाम।
जी आप दुरुस्त कह रहे हैं जी। देखिए।
तो आप समझिए फर्क बहुत बड़ा है। और मुझे लगता है कि आप लोग लगिए इस पे, वॉर की तरह लगिए इस पे कि बॉस हमें इस पे काम करना है, अगर अच्छा आप इसको नतीजे मिल रहे हैं तो।
लेकिन आपकी सरकार निठल्ली है। और मैं सिर्फ इमरान की बात नहीं कर रहा, सारी सरकारें निठल्ली हैं, क्योंकि उन्हें बस भरनी होती है अपनी जेब। और इमरान खान भी पिछली सरकारों से अलग नहीं है, नहीं तो जरदारी के टाइम पे एक सौ उनतालीस रैंकिंग थी आपकी करप्शन की और इमरान खान के टाइम पे एक सौ चालीस हो गई है। आप इस बात को समझिए, नवाज शरीफ जब छोड़ के गए थे तो एक सौ चौबीस थी। आप समझिए, इससे सरकार की नीयत और विजन पता चलता है। बाकी तो अब खैर आप लोग ज्यादा अच्छी तरह से समझते हैं।
जनरेट के थ्रू, अपनी फ्रीलांसिंग के थ्रू ना। और अगर हम कंपेयर करें इंडिया को साथ, तो इंडिया में भी आप कह लें कि आईटी का हब है वो इंडिया ना, वहाँ पे मतलब कि टॉप जो आती हैं वो कंपनीज वहाँ पे आती हैं। वहाँ मतलब कि आईफोन का अपनी वो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, सैमसंग की है। और इस तरह पाकिस्तान के अंदर ना ये ट्रेंड आ रहा है आईटी वाला ना, तो इंशाल्लाह ये दोनों कंट्री साथ पैरेलल में ऊपर जाएंगे और इससे फिर एशिया भी तरक्की करेगा साथ साथ ना।
अच्छा, आपने कहा है कि अभी ट्रेंड आ रहा है पाकिस्तान में, इसका मतलब है कि आईटी की अगर हम बात करें तो इंडिया आईटी में आ गया।
इंडिया आईटी बहुत आगे है।
और किस सेक्टर में इंडिया हमसे आ गया?
इंडिया हमसे आईटी में बहुत ज़्यादा आगे है, क्योंकि ना आप कह लें कि वहाँ पे जो है उनकी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी वो बहुत टॉप नॉच हैं। आप देख लें जो गूगल के जो सी ई ओ हैं सूरज पंचाई, और उसके अलावा जो आप कह लें कि आई बी एम के सी ई ओ वगैरह जो है सारे इंडियन ही हैं। तो इसलिए वो ना हमें थोड़ा सा आगे आईटी में, लेकिन पाकिस्तान भी उस लेवल पे आ रहा है आहिस्ता आहिस्ता ना, तो इंशाल्लाह ये इस फील्ड में आगे जाएंगे।
अगर हम मेडिकल सेक्टर और बाकी दूसरे इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर्स, उनकी ऑटोमोबाइल्स की बात करें तो वहाँ पर आप किस कंट्री को आगे देख रहे हैं?
अगर ऑटोमोबाइल की बात करें तो उसमें तो डेफिनेटली इंडिया आ गया है, क्योंकि इंडिया में आप कह लें कि वहाँ पे उनकी अपनी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है बहुत ज़्यादा, जैसे टाटा हो गई, और बाकी उनकी आप जो टाटा कंपनी है उसने मतलब कि एक लाख के अंदर, एक लाख रुपीज़ के अंदर अपनी कार लॉन्च की थी, जो पाकिस्तान में नहीं है। तो इंडिया आ गया ऑटोमोबाइल में, लेकिन अब पाकिस्तान में भी ट्रेंड आ रहा है। आप देखिए पाकिस्तान के अंदर नई कंपनीज आई हैं, जैसे हो गई किया हो गई, जैसे बाकी एल्फिन हो गई, चिंगान एल्फिन हो गई, इस तरह की कंपनीज आ रही है पाकिस्तान में ना, तीन चार नई कंपनीज आ रही हैं और आने वाले सालों के अंदर भी आएंगी, तो तरक्की होगी इंशाल्लाह। अच्छे अच्छे टाइम आ रहा है।
जी तो व्यूअर्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, मैं मिलूंगी आपसे एक नए वीडियो और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक अल्लाह हाफ़िज़।
तो वीडियो दोस्तों ख़त्म हो गया है और मुझे एक शिकायत है यार कि हमेशा सिर्फ आप आईटी सेक्टर की आप लोग बातें करते हो, सिर्फ आईटी सेक्टर ही आगे नहीं है। आपको पता है कि हमारा रेलवे कितना ग्रो कर रहा है, आपको पता है कि हमारे यहाँ गांव-गांव तक इलेक्ट्रिसिटी पहुंच गई है और वहाँ पे 24-24 घंटे इलेक्ट्रिसिटी रहती है। आपको आइडिया है कि हमारे यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर कितना ज़्यादा ग्रो कर चुका है, सड़कें, हाईवेज, एक्सप्रेसवेज। आपके यहाँ आइडिया है कि हमारे यहाँ मेट्रोज कितने शहरों में आ चुकी है, मेट्रो ट्रेन कितने शहरों में आ चुकी है। सबसे बड़ा, मुझे लगता है कि अगर सारे मेट्रो का नेटवर्क हम मिला दें तो पूरी दुनिया में सबसे बड़ा नेटवर्क, जो नेटवर्क जो है वो मेट्रो का वो हमारे यहाँ है।
आप किस फील्ड की बात करोगे, आप मैन्युफैक्चरिंग में बात करो, आप टेक्सटाइल में बात करो, आप ज्वेलरी में बात करो, आप जेमस्टोन्स में बात करो, आप मतलब मैं कह रहा हूं किसी भी सेक्टर में बात कर लो, हम आपसे कम से कम 50 इयर्स आगे हैं, 50 साल। और ये कोई छोटा मोटा नहीं है, ये जो एज है ये छोटी मोटी एज नहीं है। अब आपको पता है कि हम सेमीकंडक्टर, अभी फॉक्सकॉन और भारत की एक कंपनी है उसके बीच में करार हो चुका है। आप आने वाले 5 साल में देखिएगा, आने वाले 5 साल में सेमीकंडक्टर के मामले में भारत कहां पहुंचने वाला है। तो आप लोगों को आइडिया नहीं है कि हम लोग किस रफ्तार से आगे बढ़ रहे हैं। और पता है क्या होता है कि जब रफ्तार में एक्स लगते जाते हैं ना, जैसे आपके यहाँ फोर बाई फोर की गाड़ी चल रही है तो चार चक्के चार अलग अलग वर्क फोर्स दे रहे हैं, ठीक है। हमारे यहाँ ये फोर इंटू फोर्टी हो चुका है, फोर्टी नॉर्मल फोर्टी नहीं, फोर्टी लैक्स, फोर्टी करोड़, इतने सारी वर्कफोर्स एक साथ काम करिए, टैलेंटेड वर्कफोर्स। और हर जगह वो सिविल इंजीनियरिंग हो, इंजीनियरिंग हो, कम्युनिकेशंस हो, मैकेनिकल हो। आपको मैं अब क्या बताऊं कि मतलब इतनी चीज़ें हैं मुझे दिखाने के लिए। अब मुझे लगता है कि इससे सबसे बेहतर चीज़ है कि आप लोग अलग-अलग सेक्टर्स पे हमारे यहाँ के लोग वीडियोस बनाते हैं कि हम किस सेक्टर में कहाँ पे खड़े हैं, कहाँ पे काम कर रहे हैं। आप वहाँ पर जाकर देखो कि हमारी डेवलपमेंट क्या हो रही है, आपको यकीन नहीं होगा। और अगले 5 साल में मैं ये मानता हूं कि कंपैरिजन ही गलत है, कि भारत और पाकिस्तान का कंपैरिजन ही गलत है किसी भी सेक्टर में। आप IT छोड़ दो, किसी भी सेक्टर में एज ए नेशन भी कंपैरिजन गलत है। आप जब डेवलपमेंट की बात करोगे, आप जब फार्मा की बात करोगे, आप जब मैन्युफैक्चरिंग की बात करोगे, आप जब ऑटोमोबाइल की बात करोगे, आप जब टेलीकम्युनिकेशन की बात करोगे, इसमें कहीं कोई टक्कर ही नहीं है भाई, पाकिस्तान से टक्कर ही नहीं है, दूर दूर तक नहीं है, दो चार सौ पांच सौ किलोमीटर दूर तक भी नहीं है टक्कर। आप इस बात को समझिए। और मुझे बड़ा अच्छा लगेगा अगर पाकिस्तान ग्रो कर रहा है, IT में ग्रो कर रहा है, बाकी सेक्टर्स में भी ग्रो करेगा, लेकिन ये तभी मुमकिन है जब सरकार का विजन हो, सरकार की नीयत पैसे खाने की बजाय लोगों के लिए रोजगार पैदा करना, कंपनीज को लाना, इंफ्रा बेहतर करना हो। और ये आप लोग ज्यादा बेहतर जानते हो, पाकिस्तान के लोग ज्यादा बेहतर जानते हैं कि इनमें से कितनी चीजें आप लोगों के लिए बेहतर हुई हैं। बिजली की हालत तो आज तक आप लोग सुधार नहीं पाए हो। आपको पता है कि मुझे मेरे घर में गैस सिलेंडर का आना पिछले कितने सालों से बंद है। मुझे लग रहा है कि आ, पिछले पंद्रह साल से, फिफ्टीन ईयर्स से ऊपर हो गए, गैस सिलेंडर हमने कभी मंगाया नहीं। इसलिए नहीं मंगाया क्योंकि हर घर में, हर फ्लैट में यहाँ पे <laughs> कनेक्शन है गैस का, इसलिए कभी गैस कहने सिलेंडर की जरूरत पड़ती है ना कभी गैस खत्म होती है। आप समझिए, पिछले पंद्रह साल से मैं कह रहा हूं, मतलब मैं पंद्रह साल से यूज कर रहा हूं, पीएनजी कनेक्शन है हर घर में, हर घर में कभी, और बहुत सस्ता, बहुत सस्ता। मतलब मेरे घर में दो महीने का बिल जो आता है पीएनजी का, आ, हम पति पत्नी और दो बच्चे हैं तो चार लोग हैं इस घर में, बाकी मेहमान कभी कभी आ गए तो ठीक है, तो इतने में नॉर्मल दो महीने का बिल आता है आठ सौ रुपये, नौ सौ रुपये, इससे ज़्यादा बिल नहीं आता हमारा गैस का। आप समझिए इस चीज़ को, यह है डेवलपमेंट। और धीरे धीरे ये चीज़ें बढ़ रही हैं, धीरे धीरे ये चीज़ें बढ़ रही हैं, फैसिलिटीज बढ़ रही हैं। आप सोचिए तो अच्छा है अगर पाकिस्तान किसी भी सेक्टर में ग्रो कर रहा है, बिल्कुल करे ग्रो, और अगर ग्रो नहीं कर पा रहा है तो लोग ये डिमांड करें सरकार से, ये लोगों का हक है, ये लोगों का हक है भाई, वो टैक्स देते हैं, वो अपनी खून पसीने की कमाई से टैक्स देते हैं सरकार को, उसके बदले में कुछ तो मिले। जिस सड़क पे चल रहे हैं वो सड़क अच्छी मिले, सुविधाएं अच्छी मिले, फोर जी का नेटवर्क अच्छा मिले। हमारे यहाँ तो फाइव जी स्टार्ट हो गया। आप समझिए। तो जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।